प्रस्क्राइब करें दया स्पीड स्टडी चैनल को और घंटी वाले बैल आइकन को जरूर दबाएं नमस्कार दोस्तों आपका अपने परिवार्दा स्पीड इस्टेडी पर एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों गुड मॉर्निंग दोस्तों आप जो लोग नए जुड़े होंगे दोस्तों वो लोग जान जाये दोस्तों कि हम लोग जब जुड़ते हैं तो सबसे पहले दोस् फलता की और अग्रसर हैं दोस्तों आप लोग ये बताईए दोस्तों एक बार पहले आप लोग कमेंट करके ये बताईए दोस्तों कि क्या आपको कुछ फील हो रहा है कि हाँ आ रहा है आपको दोस्तों एक बार कमेंट करके आप लोग बताईए कि क्या आप लोगों को फील हो तो आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताइए दोस्तों कि समझ में आ रही है क्लास कि नहीं समझ में आ रही है दोस्तों क्योंकि देखिए दोस्तों अगर आपको नहीं समझ में आ रही है और क्लास लूँगा मैं तो मैं एक अच्छा टीचर नहीं हूँ ठीक एक पिश्ली क्लासेस देख चुके होँगे उसकी नोट्स बना लिए होंगे दोस्तों उसी क्र racism में आज हमलोगों का आगी क्रम हैं दोस्तों एक बार जल्दी से जैय हिंद करिए हां देख रहा हूं जैय हिंद नीराज जैहिंद अभी जैहिंद अभिषेक जैहिंद जय हिंद आतक्रिती जय हिंद तो दोस्तों चलिए हम एक बार जल्दी से स्टार्ट करते हैं एक मिनट रुख जाएगा तो चलिए हम लोग श्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का जो हमारा सिसन है एक बार जल्दी से दोस्तों जय हिंद कर दीजे सब लोग एक बार जल्दी से दोस्तों जय हिंद लिखिए तो दोस्तों चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का कारिकरम दोस्तों हमने कहा जो बच्चे आज नए जुड़े हूँ दोस्तों उनको मैं एक बार फिर से बता देता हूँ कि हम लोग सबसे पहले दोस्तों रूल पढते हैं उसके बाद फिर आगे इपे पढते हैं दोस्तों OWS पढ़ते हैं दोस्तों और Logi Word पढ़ते हैं दोस्तों अब आप सोच रहोंगे यह OWS क्या है IP क्या है तो रुकिए गा आभी पता चलेगा आपको क्या है दोस्तों एक बार जल्दी से दोस्तों आप लोग लाइक करिए दोस्तों एक बार जल्दी से दोस्तों लाइक करिए मै होगा क्या लिखा है देखिए पहला वर्ड मैं पढ़ता हूं दोस्तों फाइनल कंक्लूजन दूसरा काइंडली रिक्वेस्टेड तीसरा यूनिवर्सली आल अगला चौथा सफिसेंट एनफ पाच्वा दोस्तों रिपीट अगें छठा दोस्तों रिबार्न अगें साथवा दोस्तों रिब्यूल्ड अगें आठवा दोस्तों रिट्रेट अगें और नवा दोस्तों रिकाल अगें और दसवा दोस्तों रिसीड अगें जी हां दोस्तों हमने कहा है दोस्तों कि यह वर्ड आप लोग लिख लिया किजे कॉपी में ताकि जो है नोट्स जब बनाएं द पता देता हूं दोस्तों फाइनल कंक्लूजन फाइनल मतलब होता है अंतिम रूप से और कंक्लूजन का मतलब भी होता है दोस्तों अंतिम रूप से इसका मतलब यह हुआ दोस्तों कि फाइनल कंक्लूजन कभी साथ नहीं लिखा जाएगा दोस्तों उसी तरह अगला देखिए दोस्तों लिखा है kindly requested kindly का मतलब ही होता है दोस्तों कि मतलब बिंती करना या request करना दोस्तों kindly का मतलब ही होता है इसलिए kindly और request दोनों साथ नहीं लिखे जाते दोस्तों उसी तरह तीसरा देखिए दोस्तों यूनिवर्सली आल यूनिवर्सली का मतलब होता है पूरा यूनिव लिए चीजह आती है वो सभी यूनिवर्स के अंतर गत आती है दोस्तो और आल का मतलब ही दोस्तों पूरा होता है अर्थात यूनिवरसली और और दोनों कभी साथ-साथ नहीं रहेंगे दोस्तों आगे देख Unreal दोस्तों सफीसियंट एनफ जी हां दोस्तों सफीसियंट का मतलब होता है दोस्तों परियाप्त कहते नहीं है दोस्तों कि बस इतना सफीसियंट है या फिर बस इतना एनफ है तो वहीं चीज आते दोस्तों कि क्या कि चाहे आज सफीसियंट का प्रियोग करें चाहे आप एनफ क प्रयोग करें दोस्तों दोनों चीज एक है वहीं आगे अगर हम बात करें दोस्तों रिपीट अगें जी हां दोस्तों रिपीट अगें अर्था दोस्तों रिपीट और अगें रिपीट का मतलब करता है आवाज रिपीट होती है मतलब वही चीज बार बार आ रही है रिपीट का मतलब बार बार वही चीज होना दोस्तों और देखिए अगेन का मतलब क्या हुए दोस्तों आगेन का मतलब होता है दोस्तों पुना है ठिक तो रिपीट आगेन का मतलब दोस्तों क्या हुआ कि वही चीज अर्थात यह तो आप रिपीट का प्रियोग करिए यह तो आप साथ नहीं रहेगा दोस्तों आगे देख रहे होंगे छठा वर्ड दोस्तों रिबार्ण अगेन ये भी वही है दोस्तों रिबार्ण मतलब फिर से आना या मिलना और अगेन मतलब दुबारा दोस्तों तो रिबार्ण अगेन कभी भी नहीं रहेगा उसी तरह रिब्यूल्ड अगेन रिब्यूल्ड मतलब पुना निर्मित करना और अगेन मतलब दुबारा दोस्तों तर्थात इसका दोनों का प्रियोग साथ में नहीं रहेगा उसी तरह दोस्तों रिट्रीट अगेन है रिकाल अगेन है रिसीड जी हां दोस्तो एक बार फिर से बोलता हूँ repeat, rebirth, rebuild, retreat और दोस्तो recede के साथ के साथ कभी again का प्रियोग नहीं करते हैं दोस्तों लिख लिए होंगे दोस्तों आप लोग तो चलिए दोस्तों आज हम लोग उसके आगे चर्चा करते हैं आखिर हम लोग चलते हैं दोस्तों हम लोग चलते हैं दोस्तों करेक्ट और इंकरेक्ट पर जी हां दोस्तों हम लोग चलते हैं करेक्ट और इंकरेक्ट पर दो to appear in the next meeting all the members मतलब सभी सदस्यों को आफ दा बोर्ड बोर्ड के सभी सदस्यों को are kindly requested मतलब प्राथना की जाती है या request किया जाता है to appear मतलब उपस्थित होने का in the next meeting अगली सभा में जी हां दोस्तों सभी सदस्यों को अगली सभा में उपस्थित होने का के लिए request की जाती है दोस्तों तो दोस्तों देखिए हमने क्या बता है देख रहा हूं दोस्तों सही जवाब आ रहा है नितिन का सही जवाब आ रहा है जोस्तों अभी का सही जवाब आ रहा है अभी का सही जवाब आ रहा है सत्य नारायर अवस्थी सही जवाब आ रहा है बहुत से बच्चे सही जवाब दे रहें बिल्कुल दोस्तों इसका मतलब दोस्तों कि आपके समझ में आ रहा है दोस्तों जय हिंद लिखिये दोस्तों और आज आप लोग सेयर नहीं किये दोस्तों एक बार जरूर सेयर करिए तो दोस्तों देखिए हमने क्या कहा दोस्तों कि kindly और requested का प्रयोग कभी साथ साथ नहीं होता दोस्तों तो अर्थात इसमें जो एरर है दोस्तों इसमें जो एरर है दोस्तों वो बी पार्ट में एरर है जी हां दोस्तों पहले के बी पार्ट में एरर है पहले के बी पार्ट में दोस्तों एरर है वहीं आप यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे देख रहे हैं universally और all दोनों का प्रयोग किया गया है दोस्तों, तो चाहे आप universally का प्रयोग करेंगे दोस्तों, चाहे आप all का प्रयोग करेंगे, ठिक, दोनों कभी एक साथ नहीं रहेगा दोस्तों, तो error किस पार्ट में ह बताइए एरर आपका सी पार्ट में हो जाएगा दोस्तों आगे देख रहे होंगे दोस्तों कुष्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है अर्थात कुष्चन नंबर दो का आपने क्या बताया दोस्तों कुष्चन नंबर दो में भी आपका सी पार्ट में एरर ह आगे चलते हैं दोस्तों question number 3 पर लिखा है my father asked me, मेरे पिता ने ask माने पूछा मी माने मुझसे, मेरे पिता ने मुझसे पूछा, क्या पूछा? if माने यदि I had sufficient enough money, मतलब मेरे पिता जी ने मुझसे पूछा, क्या तुम्हारे पास फीस देने के लिए परियाप्त धनरास है? क्या तुम्हारे पास फीस देने के लिए परियाप्त धनरास है? तो दोस्तों यहाँ पर गलत क्या होगा दोस्तों, आप लोग comment करके बताएए किस पार्ट में गलत है दोस्तों, आप लोग comment करके दोस्तों बताएए किस पार्ट में error है दोस्तों, तो देख रहा हूं दोस् सफी सियंट और एनफ दोस्तों दोनों कभी साथ में प्रियोग नहीं किये जाएंगे जी हां दोस्तों सफी सियंट और एनफ दोस्तों दोनों कभी साथ में प्रियोग नहीं किये जाएंगे दोस्तों तो आगे चलते हैं दोस्तों अगला वर्ड आपकी स्क्रीन पर दिख रहा किया the chairman मतलब chairman से क्या करने के लिए to repeat the question प्रस्ट को repeat करने के लिए again, तो repeat और again दोनों साथ में आ गया दोस्तों, अर्थात इसी पार्ट में गलत है दोस्तों, तो कहाँ पर गलत हो जाएगא दोस्तों बताईए, अर्थात आपका सी पार्ट में गलत हो जाएगा दोस्तों सी पार्ट में आपका गलत हो जाएगा क्योंकि रिपीट और अगें दोनों साथ में नहीं रहेगा दोस्तों आगे लिखा है दोस्तों पच्वा और छट्वा देखिए पच्वा और छट्वा देखिए दोस्तों लिखा है सी फिल्ट वह मैसूस करती है reborn again after the nice message मतलब after the nice message दोस्तों तो देखिए अब यहाँ पर reborn again का प्रियोग किया गया है और हमने बताया दोस्तों कि retreat हो गया reborn हो गया rebuild हो गया इसके सब के साथ दोस्तों again का प्रियोग नहीं किया जाता अर्था जो error है दोस्तों वो b part में error होगा जी हाँ दोस्तों b part में error होगा छटवा आप लोग बताइए दोस्तों छटवा आप लोग बताइए कि कहाँ पर error है दोस्तों छटवा आप लोग बताइए तो देख रहा हूं दोस्तों नितेश का सही जवाब आ रहा है आस्तिक का भी सही जवाब आ रहा है दोस्तों और नितिन का भी सही जवाब आ रहा है दोस्तों अभिसेख का भी सही जवाब आ रहा है दोस्तों बिल्कुल सही बहुत सही इसका मतलब लग रहा है दोस्तों कि आप सब के समझ में आ रहा है दो दोस्तो री कॉल बैक का प्रियोग किया गया है अ अर्थात री कॉल के साथ बैक का प्रियोग नहीं होगा दोस्तो अ developed कर आज का वर्ड को ने देख़्ें चौथा रून पढ़ेंगे जी हां दोस्तों आज हम लोग नाउन का चौथा रून पढ़ेंगे दोस्तों पहला हम लोगों ने पढ़ा पहला हम लोगों ने पढ़ा दोस्तों कि वे मतलब की वे नाउन जिनके पहले ए या आयन का प्रियोग नहीं होता और यस का प्रियोग न आयन कप्रियोग नहीं किया जाता वहीं हम दूसरे दिन देखा था दोस्तों कुछ नाउन होते हैं जो देखने में तो सिंगुलर लगते हैं लेकिन यूज में प्लूरल होते हैं जिसमें आपने देखा था दोस्तों कैटल जिसमें आपने देखा था पॉलिस जिसमें आपने पीजेंटरी जिसमें आपने देखा था क्या चीज देखा था दूस्तों जो देखने में सिंगुलर लगते हैं लेकिन यूज में प्लिउलर होते हैं जैसे पैजामा सूज, सॉक्स, ठिक, लाइगीज, बाइनोकुलर, ये सभी दोस्तों देखने में तो बत्ला, प्लूणर लगते हैं और यूज में भी प्लूणर होते हैं उसी क्रम में आज हम लोग आगे देख रहे हैं दोस्तों, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो दिखते तो singular है दोस्तों जो दिखते तो देखिएगा कुछ नाउन ऐसे होते हैं दोस्तों जो दिखते plural हैं और यूज में दोस्तों singular होते हैं आपकी स्क्रीन पर word दिख रहा होगा दोस्तों मैं इसको define कर देता हूं अच्छे से जैसे हो गया सब्जेक्ट सब्जेक्ट में दोस्तों जितने भी सब्जेक्ट है आपके mathematics, physics, economics, politics नहीं है दोस्तों, economics, civics और electronics, mechanics तो देख रहे हैं दोस्तों इसमें यस लगा हुआ है आपकी स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा दोस्तों इसमें देख रहे हैं दोस्तों यस लगा हुआ है अर्थात जितने भी subject होते हैं दोस्तों जितने भी subject होते हैं वो सभी देखने में plural होते हैं लेकिन यूज में क्या होंगे दोस्तों singular होंगे ठीक जैसे mathematics mathematics are difficult या mathematics are difficult subjects subjects to understand ठीक तो mathematics are difficult subjects to understand mathematics मतलब math आर माने है difficult मतलब cutting subject to understand मतलब समझने के लिए mathematics समझने के लिए cutting subject है दोस्तों तो इसमें error कहां पे है दोस्तों मैंने कहा दोस्तों जितने भी subject हैं जितने भी subject हैं दोस्तों वो सभी देखने में तो plural रहेंगे लेकिन दोस्तों यूज में singular भेंगे अर्था जो यहां पर आर है दोस्तों ना आर दोस्तों गलत है यहां पर क्या होगा इज होगा और यह दोस्तों बहुत important है 2000 2018 में यह पूछा गया था दोस्तों नवंबर 2018 में यह पूछा गया था ठीक तो दोस्तों यां रखिएगा सब्जेक्ट जितने भी हो गए जितने भी सब्जेक्ट है दोस्तों वो सब दोस्तों किया होंगे ए। singular होंगे ठीकु उसके साथ किसकी प्रयोक क्या जाए गाए सिंगुलर का देखने में तो plural नहेंगे लेकिन यूज में दोस्तों singular जैसे आगे चलते हैं दोस्तों दूसरा जितनी भी बिमारी है दोस्तों डिसीज जितनी भी दोस्तों क्या है जितनी भी दोस्तों बिमारी है डिसीज जितनी भी दोस्तों बिमारी है देखने में प्लियूरल लगती है लेकिन दोस्तों यूज में जो सिंगुलर रहती है जैसे जैसे दोस्तों आप देख रहे होंगे आप दोस्तों जैसे मम्स मम्स ठीक जैसे आप देख रहे हों दोस्तों रेबीज मम्स हो गया रेबीज हो गया डाइबिटीज हो गया दोस्तों यह सब देखने में तो आपको लगेंगे कि यस लगा हुआ है दोस्तों लेकिन यूज में दोस्तों क्या होते हैं ये सब यूज में दोस्तों सिंगुलर होते हैं यूज में क्या होते हैं दोस्तों सिंगुलर होते हैं देखते हैं काद इक्जामपल अगर इसमें मिल जाता है दोस्तो मिल जाता है तो क मढ़ा तो कि देख रहे हैं दोस्तों कि नहीं लिखा हुआ है इक्जांपल नहीं लिखा हुआ है दोस्तों है क्ष्ग हाने लिखाये दोस्तों तो यह चीज है लेकीन आप لوग याद रखिएगा जैसे अब हमने mathematics का बताया उसी तरह जितनी भी बिमारी हमेशा सिंगुलर का प्रियोग होता है दोस्तों प्लीवरल का प्रियोग नहीं होता उसके बात देखिए दोस्तों डिसीज हो गया आपके न्यूजपेपर हो गए न्यूजपेपर हो गए दोस्तों जैसे हिंदुस्तान टाइम्स हिंदुस्तान टाइम्स तो दोस्तों गुड निउस्पेपर जी हां दोस्तों बताईए दोस्तों एरर क्या है इसमें हिंदुस्तान टाइम्स आर एक गुड निउस्पेपर तो यहां पर देख रहे हैं दोस्तों आर का प्रियोग किया गया है और हमने कहा दोस्तों कि जितने भी निउस्पेपर होते हैं आपके जि क्या होगा दोस्तों इज का प्रियोग किया जाएगा उसी तरह दोस्तों जितनी भी किताबे हैं जैसे अरेबिया नाइट्स जी हां दोस्तों अरेबिया नाइट्स एक बूक है दोस्तों तो जितनी भी किताबे हैं दोस्तों उसके साथ हमेशा सिंगुलर नाउन का प्रियोग Hellebling verb प्रियोग की जाती है धो स्तूした यह सभी है दोस्तों हमने आपको बता दिया rule, rule यह rule noun का था धोस्तों कि जितने भी आपके subject हो गई, जितने भी आपकी बिमारी नहीं हो गई, जितने भी आपके इन्डिघार पढ़ते हैं दोस्तों हम लोग आगे चलते हैं और लाजी वर्ड पढ़ते हैं दोस्तों लाजी वर्ड पढ़ते हैं और लाजी वर्ड में आज हम लोग क्या पढ़ेंगे दोस्तों लाजी वर्ड में आज हम लोग क्या पढ़ेंगे लॉजी वर्ड में दोस्तों आज देखिए सबसे पहला बॉर्ड पढ़ेंगे एग्राश्टो लॉजी दोस्तों लॉजी का माइने हमने बताया था क्या मतलब लॉजी का मतलब हमने बताया था दोस्तों अध्यान मतलब अगर किसी वर्ड में किसी वर्ड में दोस्तों लाजी मिल जाए तो उसका मतलब होता-एद्धियन ठिक याद रखिएगा जब भी आपको लाजी मिल जाए दोस्तों तो जान लीजिएको जिसमें आप्सन में स्टेडी वर्ड दिखे वही आपका सही हो जाएगskERS याद रखिएगा। उसी तरह हमने दोस्तों एक वर्ड बताया था मेनिया मेनिया का मतलब होता है दोस्तों सनक और एक वर्ड हमने बताया था दोस्तों फोबिया का मतलब बताये क्या होता है दोस्तों फोबिया का मतलब बताये दोस्तों क्या होता है अगर आप बता देंगे तो मैं जान जाओंग ब्लेक अजगर अच्छा नाम है विकास सही जवाब दे रहें दोस्तों तो दोस्तों फोबिया का मतलब होता है डर भय तो फोबिया का मतलब भय होता है दोस्तों और लाजी का मतलब दोस्तों अध्यान होता है तो देख रहे होंगे दोस्तों लिखा है एक ग्रोष्टो लाज एग्रोस्टो लाजी का मतलब होता है दोस्तों, study of grass, जी हाँ दोस्तों, study of grass का मतलब होता है दोस्तों, घास का अध्यान या फिर एग्रोस्टो लाजी, ठीक, एग्रोस्टो लाजी मतलब होता है दोस्तों, study of grass या फिर घास का अध्यान, दोस्तों, मजा आ रही होते एक बार करिए दोस्तों लाइक बहुत कम है मैं देख रहा हूं दोस्तों लाइक पहला दीजे कुल हर जगा पहला दीजे दोस्तों जब een खोलूं तो मुझे दिखे कि हां हमारे बच्चे हमारा जो है पोस्ट सेर किये हमारा चैनल सेर किये दोस्तों तो आपका अपना परिवार है दोस्तों दा स्पीर इस्टिडी आपका अपना परिवार है और इसको जादा से जादा सेर करिए दोस्तों यहाँ पे आपको Class 12 तो के भी पूरी Class मिलेगी दोस्तों यहां पे आपको Competition के भी पूरी Class मिल रही है तो दोस्तों Share जरूर किया करेए तो चलिए दोस्तों अगला वड़ देखते हैं पहला हमने Logi में देखा है मेट्रोलाजी मतलब होता है दोस्तों इस्टडी आफ वेदर दोस्तों जो मौसम का अध्यान किया जाता है क्या चीज़ दोस्तों मौसम का अध्यान दोस्तों जो मौसम का अध्यान किया जाता है उसे कहते हैं मेट्रोलाजी जी हां दोस्तों metrology मतलब होता है दोस्तो we है we a t h e r metrology का मतलब होता है दोस्तो study of weather या फिर मौसम का अध्यान जी हां दोस्तो study of weather मतलब मौसम का अध्यान क्या होता है दोस्तो metrology होता है आगे चलते हैं दोस्तो तीसरा word आगे देखते हैं दोस्तो तीसरा word तीसरा वड़ क्या है हमारा तीसरा वड़ क्या है हमारा मजा आ रहे हैем करेज़्ट अक्षित सुभम हनुमान नितिन प्रमोध सरसमज में आ रहा है निलेश बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं सर धन्यवाद अपिसे धन्यवाद सत्यनारायण सर एकदम मजा आ गई भवानी जय हिंद भवानी तो चलिए दोस्तों तीसरा वर्ड देखते हैं और तीसरा वर्ड देखिए दोस्तों थियो लॉजी जी हां दोस्तों थियो लॉजी दोस्तों यहां पर दो वर्ड आपको मिलेगा एक थियो मिलेगा दोस्तों और एक लॉजी म होता है और थियो का मतलब होता है दोस्तो धर्म जी हाँ दोस्तों थियो का मतलब होता है दोस्तों धर्म और अरुछा धर्म का अधियन या फिर इस्टड़ी इस ट्ड़ी आफ रिल्ीजियस जी हां दो Remo zwischen strainer religions है धर्म का अध्यन धर्म का अध्यन दोस्तों उसे कहते हैं थियो लॉजी जी हां दोस्तों और अगला वर्ड देखते हैं दोस्तों चौथा वर्ड ऑनको लॉजी जी हां दोस्तों चौथा वर्ड देखते हैं दोस्तों ऑनको लॉजी और आंको लॉजी का मतलब होता है दोस्तो का मतलब होते है करक का मतलब क्या होता है गlor मतलब होता है जोंतों करक का मतलब होता है जोंतों कैंसरी लिडियन सब्हें ईस venal तो इस टेड़ी आफ केंश रसल मतनम होता है जोस्तों करक रोग करक रोग अधियन जो होता है दोस्तों उसे कहते हैं कैंश रसल मतलब गुर्दे से संबंधित बिमारी का जो अध्यान है दोस्तों उसे क्या कहते हैं आनकोलाजी उसी तरह दोस्तों अगला देखिए उसी तरह दोस्तों अगला और आखरी देखिए से रहिनो लाजी हां दोस्तों रहिनो लाजी तो स्टी आफ इसको कहते हैं नासा विज्ञान और नासा विज्ञान का मतलब दोस्तों होता है नाक सम्बंधित बिमारी अधराथ स्टी आफ नोज disease study of nose disease मतलब नासा विज्ञान या फिर नाक से सम्मंधित बिमारी का अध्यान जी हाँ दोस्तों नाक से सम्मंधित बिमारी का अध्यान तो हमने दोस्तों आज कौन कौन सा वर्ड पढ़ा एक पढ़ा metrology मतलब study of weather एक पढ़ा agrestology study of grass एक पढ़ा हमने oncology study of study of cancerous cell एक पढ़ा हमने रिहनो लाजी study of रिहनो लाजी की बतलब study of nose diseases हमने दोस्तों आज पांच वर्ड पढ़े और बताईए कि पांचों वर्ड समझ में आया कि नहीं दोस्तों अगर आ गया हो तो जल्दी से एक बार जयहिन लिखे दोस्तों हमने कहा दोस्तों जितनी बार जितना topic खताम हो दोस्तों उतनी बार जयहिन लगना चाहिए हम लोग एए फोट्स के student है दोस्तों तो जल्दी से एक बार लाइक करिए दोस्तों एक बार सेर करिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आगे आगे स्टार्ट करते हैं दोस्तों ओडबलू यस जी हां दोस्तों आगे स्टार्ट करते हैं ओडबलू यस तो दोस्तों एक सूचना दे देते हैं आपको सूचना यह है एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूं दोस्तों संडे को आपकी संडे को आपकी दोस्तों दो घंटे की महराथन चलेगी संडे को आपकी दो घंटे की महराथन चलेगी दोस्तों दस बजे से बारा बजी तक दस बजे से बारा बजे तक दो गंटे की महराथन चलेगी दोस्तों और सब को आना है दोस्तों सब को आना है याद रखिएगा तीन चैप्टर हम लोग कंप्लीट करेंगे इस दिन दोस्तों तीन चैप्टर कंप्लीट करेंगे एक कंप्लीट करेंगे दोस्तों ethics दूसरा complete करेंगे दोस्तो sequence of tenses sequence of tenses और तीसरा chapter complete करेंगे दोस्तो question tag जी हाँ तो तीन chapter आपका दोस्तो Sunday को cover किया जाएगा Sunday को आपकी दो घंटे की महराथन क्लास है इसको जरूर देखिएगा दोस्तो ये live ही चलेगी दोस्तो live चलने के बाद ये class दोस्तो delete कर दी जाएगी तो इसलिए Sunday वाली class दोस्तो live देखिएगा सोच लीजे दोस्तो offline बैच में जो ये बैच आपकी चल रही है offline बैच की जो मतलब class की fees होती है दोस्तो वो लंसम 5000-4000 के आसपास रहती है आपको वो सारा material free में मिल रहा है दोस्तो उसके बाद भी आप देख नहीं रहे हैं तो Sunday को ये class दोस्तों मैं फिर से बता दे रहा हूं बात में मत कहिएगा कि सर हम नहीं देख पाए तो Sunday को आपको दो घंटे ये आना है दोस्तों और दो घंटे ये आपकी चलेगी अनुराग है अनुराग में एसमाल रहेगा दोस्तों कल की यही है देख लिजी ए-यन-y यू-आप ऑडी कल की पी डिएप का जो पासवर्द है दोस्तों वो है अनुराग ए-यन-y उ-ई--अ-जी जी हाँ दोस्तों ठीक यासन इम लोग क्या वर्ड आपके लिए क्या है ओडबलू यस में दोस्तों कर वाली क्लास में दोस्तों आटी वर्ड बताईए क्या बताया था हमने सुभम Adjourn ठीक है दोस्तो Adjourn कल बताया था आज उसके आगे देखते हैं Adjourn माने क्या होता है दोस्तो बताईए Adjourn मतलब होता है दोस्तो अस्थगित करना किसी सभा या मीटिंग को इस्थगित करना उसे Adjourn कहते हैं OWS में दोस्तो पहला वर देखिए OWS में दोस्तो पहला वर देखिए GERISON G-A-R-I-S-O-Y-N G-A-R-I-O-Y-S-O-Y-N GERISON मतलब क्या होता है दोस्तो GERISON मतलब होता है दूर्ग रक्षक यह भी दोस्तो बहुत इंपॉर्टेंट है 2017 में यह पूछा गया था दोस्तो Air Force में GERISON GERISON का मतलब होता है दोस्तो दूर्ग रक्षक या A number of soldiers A number of soldiers ठीक A number of soldiers मतलब साइनिकों की संख्या for guarding for guarding of a fortress of a fortress किसी किले की मतलब किसी किले की रक्षा करने वाला गार्डिंग आफ एफ फोट्रेस मतलब किसी किले की रक्षा करने वाला या फिर दूर्ग रक्षक दोस्तों गैरीजन मतलब क्या होता है दोस्तों दूर्ग रक्षक होता है ठीक इसको आप लोग नोट्स बनाते चलिएगा दोस्तों उसमें लिखते चलिएगा गयरीजन मतलब होता है दोस्तों दुर्ग रक्षक ठीक अगला वड़ देखिए दोस्तों ग्रेप वाइन ठिक सहां है ग्रेप वाइन और ग्रेप वाइन एजिए यह बताए दोश्थू ग्रेप मतलब अंगूर वाइन मतलब बेल अंगूर की बेल मतलब दोस्तों अंगूर की बेल दीखिए तो चड़ती चली जाती है तो आइसी कौन सी चीज दोस्तों जो फैलती चली जाती है अफवाह दोस्तों कोई अफवाह भी फैला दीजिए कोई अफवाह फैला दीजिए दोस्तों तो देखियो कितनी देजिस फैलेगी दोस्तों ज जो खराब बाते होती है ना वो जल्दी फैलती है अभी आपकी कोई अच्छाई हो आपकी कोई अच्छाई हो और किसी को पता चल जाए दोस्तों तो वो किसी को बताएगा नहीं लेकिन आपकी बुराई अगर दोस्तों किसी को पता चल जाएगी तो वो चार आदमीं यह फलाने ऐसे यह फलाने ऐसे यह तो दोस्तों वही चीज़ है कि ग्रेप वाइन और ग्रेप वाइन का मतलब होता है दोस्तों अफवाह क्या होता है दोस्तों ग्रेप वाइन का मतलब होता है दोस्तों अफवाह ग्रेप मतले अंगूर के बेल अंगूर की बेल की तरह फैले अर्थात क्या फैलेगी दोस्तों अफवाह फैलेगी तो क्या हो जाएगा दोस्तों ए रियूमर क्या हो जाएगा दोस्तों ए रियूमर दोस्तों अगर विकव में आपको रियूमर्स मिल जाएगा तो जान लीजिए का उसका मतलब क्या हुआ ग्रेप वाई हुआ हो अफ्वाह रिवर अफवाह फ्ल मेर्श ओख लेक तो वहीं चीज़ेट उस्थ अ लिवर्ला मतलब होता है अपवाह मजा आरे एक नहीं दोस्तों बिटा यह मलался आ होगे देखते हैं अगला वड़ दोस्तों आगे दिखते हैं लिखा है दोस्तों अगला वर्ड लखते हैं दोस्तों कि क्या होता है दोस्तों हुमैनी टेयर्यन जी तीरियन मतलब वादी मतलब माना उतावादी जिजिए हमएंटैरियन मतलब क्या होता होता है दोस्तों स्तुम एक ipad for all human beings मतलब एक आडमी जो लोगों के लिए कारिक रैच जोसे क्या कहेते दोस्तों माना उतावा दी मतलब एक आदमी अगर दूसरे व्यक्त की बीना किसी मतलब मतलब के अगर उसकी मदद करता है दोस्तों तो वही मानवतावादी है ठिक अगर कोई गिर गया है दोस्तों आप देख रहे हैं तो उसको उठा दीजिए ये मानवता है तो दोस्तों मानवतावादी यानि कि हुमानितेर मानाउतावादी मतलब क्या हुआ दोस्तों हुमाइनिटेरियन एक परसन हुवर्क्स फार अदर एक आदमी जो दूसरों के लिए कारे करता हो उसे क्या कहेंगे दोस्तों मानाउतावादी कहेंगे दोस्तों आगे देखते हैं और आज का आखरी है रांग है रांग है रांग मतलब होता है दोस्तों गुशे से दिया गया भासर या फिर जोरधार भासर जैसे कोई आए एक घंटा एकडम तबाही मचा के रखती दोस्तों तो उसे ही कहते हैं गुशे से दिया गया भासर गुशे से दिया गया भासर या जोरधार भासर जोरधार भासर दोस्तों या फिर गुशे से दिया गया भासर उसे क्या कहेंगे दोस्तों है रांग कहेंगे मतलब ए नुआईजी स्पीच मतलब दोस्तों गुस्षे से दिया गया भासड उसे क्या कहेंगे दोस्तों अगे चलते हैं और आगे चलते हैं दोस्तों IP में आपके लिए क्या है देखते हैं IP में आपके लिए क्या है लेकिन इसके पहले IP लगाने इस पहले दोस्तों एक बार सेर करिए एक बार शेर करिए दुसतों, जब तक आप 30 पार नहीं करेंगे, मैं IP नहीं लगाँगा, पक्का, आज तो नहीं लगेगा, अब जब आप एक बार शेर करेंगे दोस्तों, लाइक करिए, सब लोग देख रहे हैं, सब लोग जितने लोग देख रहे ह pliers, सभी लोग लाईक करो सब्सक्राइब कि दोस्तों आप सेयर नहीं कर रहें मैं नहीं पढ़ाओंगा जले देखते दोस्तों आई पी में वर्ड नंबर 13 आई पी में वड नंबर 13 अर्थाथ आई-पी का पहला वर्ड देखते हैं दोस्तों आई-पी का मतलब होता है दोस्तों आइडम फ्रेज जो नए जुड़े हों जान लिजेगे दोस्तों आई-पी का मतलब होता है आइडम फ्रेज और पहला वर्ड दोस्तों है आपका पैंडूराज बाक्स बताईए दोस्तों इसका क्या होगा दोस्तों बताईए पैंडूराज बाक्स बताईए दोस्तों इसका क्या होगा अगर बता देंगे तो मैं जानूगा कहां आप लोग पढ़ाई करने हैं दोस्तों इसको मैंने बताया है दोस्तों इसको मैंने दो दिन आप लोग दोस्तों यानि कि पैंडोराज बाक्स मतलब होता है दोस्तों दा कलेक्शन आफ एबिल मतलब बुराईयों का भंडार दोस्तों या फिर दुष्ट सक्तियों का भंडार क्या है दोस्तो दा कलिक्षन मतलब भंडार आफ एबिल मतलब बुराईयों का तो या फिर दोस्तो कह दीजिए बुरी सक्तियां जी हां दोस्तो तो पैंडोराज बाक्स मतलब क्या होता है दोस्तो बुरी सक्तियां आगे चलते हैं और दूसरे वर्ड पर चलते हैं दोस्तो द गो माने चले जाना, डाउन मतलब नीचे, नीचे चले जाना दोस्तों, मतलब क्या हुआ, मतलब क्या हुआ दोस्तों, कि जो लोग मर गए हैं, जो लोग मर गए हैं, अगर उनको हम आज के समय में याद करते हैं दोस्तों, तो उसे हैं कहते हैं गो डाउन, गो डाउन का मतलब क्या होता है दोस्तों आने वाले समय में याद करना या याद किया जाना दोस्तों गलत लिख दिया मैंने याद किया जाना और आने वाले समय में याद किया जाना मतलब होता है दोस्तों गो डाउन ठीक तो इसका मतलब क्या हुआ तो कम टू बी रिमेंबर in पोश्टल्टी मतलब या फिर तू बी डा रिमेंबर भविस्स में याथ किया जाना तो उसे क्या कहते हैं दोस्तों गो डाूं कहते हैं और आज का तीसरा वर्ड आई पी का आखरी वर्ड देखेंगे दोस्तों जो कि है सीजर्स वाइफ मतलब होता है दोस्तों आप सोच लिएंगे सीजर कौन है दोस्तों जो इस समय दोस्तों जो इस समय आपका मर्चन्टा अव बेनिस है जिसमें आपका पोर्सिया यह सब हैं दोस्तों पहले इसकी जहां पर चलती थी दोस्तों जूलियस सीजर ठीक जूलियस सीजर चलती थी दोस्तों अच्छी कहानी थी इंग्लिस में पढ़ाई जाती इंग्लिस की कहानी थी दोस्तों इंग्लिस में चलता था वो ड्रामा था इंग्लिस का अब तो मर्चे में चलती थी दोस्तों पंद्रा में चलती थी पंद्रा में तो आपका जो ही था जो इस समय है 2009-10 में चलता था दोस्तों एक जूलियस सीजर करके चलती थी ड्रामा चलता था दोस्तों उसी में जो है सीजर जो थी वह जूलियस की पतनी थी तो वहीं चीज कह रहा है दोस्तों सीजर्स वाइफ सीजर्स वाइफ का मतलब होता है दोस्तों संदेह से संदेह से परे होना मतलब क्या होता है दोस्तों संदेह से परे होना मतलब सक ऐसा ब्यक्ति ऐसा ब्यक्ति दोस्तों जिस पर कभी सक ना किया जा सके ठिक जिस पर कभी सक ना किया जा सके दोस्तों उसको कहत हैं सीजर्ष वाइप या संदेह से परे होना वाइफ और वाइप का मतलब ही होता है दोस्तों कि कभी सक ना हो ठिक तो वही चीज़े दोस्तों संदेह से परे होना अर्थात सीजर्ष वाइफ a person who required to be above suspicions ठिक यस यू यस पी आई यस आई यो यह यन सा स्पिशन यस यू यस पी आई यस ओयन सास्पिशन सास्पिशन मतलब होता है दोस्तों संदे ठिक प्रजिंट कि कि एक आदमी जो संदे से परे हो दोस्तों उसे कहते हैं सीजर सो वाइब तो यह था दोस्तों आई-पी का हमारा वर्ड दोस्तों तो आज हम लोगों ने पूरी क्लास देख ली दोस्तों तो एक बार जल्दी से जय हिंद करिये उसके बार देखता हूं कि कौन क सब्वान बच्चा आज प्रजेंट रथा दोश्तो मैं सब के कमेंट देखूंगा सुरू से जितने बच्चे कमेंट किये हैं सब का नाम में लुगा दोस्तों. एक बार जल्दी सज्जा इन हिंद करी है दोस्तों. एक बार जल्दी सजय हिंद करिये सुभम गोदरा, हनुवान विश्णोई, नितिन राठावर, प्रमोत पाल, सागर पंडित, आक्रित भदोरिया, आस्तिक यादो, नितेस्त कुसवाह, नील प्रताप, लवेश, अभी, अभिशेक, सत्नारायन अवस्थी, भवानी राठावर माना सवस्थी, राजन, संदीप, ग्यान, राउनक, राजेश, नितिस, बलेक अजगर, किसान कुमार और बिकास, इतने बच्चे थे दोस्तों, हाँ कुछ बच्चे और हैं दोस्तों, कुछ बच्चे और हैं, चलिए ठीक है दोस्तों, आप सभी का बहुत धन्वाद, दोस तो उसको मैं specially पढ़ता हूँ, जितने बच्चे आफ लाइन कमेंट की रहते हैं, उसको मैं खुद पढ़ता हूँ दोस्तों, तो आफ लाइन कमेंट करके बताएए कि दोस्तों क्लास कैसी चल रही, मजा आ रही नहीं आ रही दोस्तों, तो मिलेंगे अगले वीडियो में, नमस्कार, धन्यवाद, मिलेंगे चार बजे दोस्तों, तो चलिए, जय हिंद दोस्तों, जय हिंद,